नालंदा में शराब बंदी कितनी कारगर हुई उसका एक और नमूना सामने आया है जहरिली शराब से पिछले महीने हुई 12 लोगों की मौत के बाद भी लोग इसके सेवन से बाज नहीं आ रहे हैं नहीं पोलिस धंदेबाजों पर अंकुष लगाने में काम्याब हो पाई है जिले में खुले आम देशी शराब का पाउच ले जाता एक वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हुआ है वीडियो बिहार शरीफ प्रखंड अंतरगत तुंगी पंचायत के तुंगी गाउं का बताया जा रहा है जहां एक युवक तीन लोगों के एक साथ जाते हुए वीडियो बना रहा है जिसमें एक व्यक्ति हाथ में देशी शराब के तीन पाउच ले जाते देखा जा सकता है वीडियो बनाने वाला व्यक्ति पूछ रहा है कि ऐसे खुले आम शराब ले जाईएगा कहां से आये हैं बिहार शरीफ से तो शराब ले जाने वाला व्यक्ति बोलता है हाँ जिसके बाद वीडियो बनाने वाला व्यक्ति बोला तुंगी में शराब पीने के लिए जिसके बाद शराब ले जाने वाला व्यक्ति बोलता है कि वीडियो बना रहे हो क्या ये बोलकर आगे बढ़ जाता है ये वीडियो जहरीली शराब से हुई मौत के बाद पुलिस की कारेवाई पर सवाल खड़े का रहा है दिन के उजाले में भी ऐसे खुले आम शराब का सेवन करने वाले लोग शराब बंदी की धज्यां उड़ा रही है नालंदा से महमूद आलम की रिपोर्ट